ओम शांति। स्वागत है आप सभी का अनुभवों की इस श्रृंखला में। हर बार हम आपके समक्ष कोई ना कोई महान हस्ती जिसने अपना जीवन परमात्मा पे समर्पित किया या ट्रस्टी बनकर अपने जीवन को चला रहे हैं, उनके जीवन के अनुभवों को आपके साथ साझा करते हैं। और आज हमारे बीच में अपना अनुभव शेयर करने के लिए जुड़े हुए हैं Agartala से आदरणीय कविता दीदी जी। आपका परिचय चंद शब्दों में देना चाहूँगी। आप 1979 से बाबा के ज्ञान में हैं, मात्र 10 वर्ष की आयु से, और 1989 से आपने सेवाओं की शुरुआत की। Agartala, त्रिपुरा के साथ साथ बांग्लादेश में भी आपने बाबा का झंडा फहराया है। अनेकों आत्माओं को बाबा का परिचय देने के लिए केवल देश ही नहीं लेकिन विदेश में भी लगभग 17 से भी अधिक देशों की यात्रा करके आपने ईश्वरीय सेवाएं की है। विशेष नेशनल, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस आदि में आप अपने ज्ञान के द्वारा अनेक आत्माओं को लाभान्वित करते रहते हैं। आपकी विशेष रुचि एक्टिंग, डांस ड्रामास क्रिएट करने में, किस प्रकार से नवीनता से हम बाबा का परिचय सब तक पहुंचा सके उसमें रहता है। आपने कई सारे डांस ड्रामास, एक्टिंग की स्क्रिप्ट लिख करके उनको रिकॉर्ड करवाया है, जो आज बहुतों की सेवा कर रहे हैं। इसी प्रकार से अनेक भाषाओं को भी आप जानते हैं, लगभग छः भाषाएं आप समझते हैं, जानते हैं। तो हर प्रकार से आपने जन जन की सेवा के लिए जो परमात्मा ने आप में खूबियाँ भरी हैं, बहुमुखी प्रतिभाएं भरी हैं, उसको आप बखूबी अपने सेवाओं में प्रयोग में ला रहे हैं और अनेकों आत्माओं को सही मार्गदर्शन दे रहे हैं। तो ऐसे प्रतिभाओं के धनी आदरणीय कविता दीदी जी का हम सभी आज अपने बीच में स्वागत करते हैं। ओम शांति दीदी, आपके द्वारा हम जानना चाहेंगे कैसे आप ज्ञान में आए, क्या आपने बाबा के साथ अनुभव किए और किस प्रकार से हम भी वो अनुभव कर सकते हैं। कुछ आज आप हमारे साथ में वे अनुभव शेयर करें। आदरणीय कविता दीदी जी।
ओम शांति। मेरा ये ईश्वरीय जीवन शुरू हुआ था जब मैं बहुत छोटी थी, दस साल की उम्र में।
तो मैं कहूँगी कि मेरा बचपन और ईश्वरीय बचपन दोनों साथ साथ में चला। और जब हमारे उस बचपन में बाबा शामिल हो गए तो इतनी सुखद स्मृतियों से भरा हुआ है हमारा वो अनुभव, वो पास्ट, जिसको याद करने में मुझे खुद को भी खुशी होती है। और आज मुझे ये मौका मिला उन सुंदर स्मृतियों को फिर से याद करने का और आप सबके सामने उसको सुनाने का, क्योंकि मैं समझती हूँ मेरे जीवन के हर एक पन्ने पर जो भी कुछ बीता वो बाबा के साथ बीता। मेरे इस जीवन का हर पन्ने में जो कुछ बीता है वो उसमें हर पन्ने में जैसे बाबा का नाम लिखा हुआ है और बाबा के साथ की कहानी जुड़ी हुई है। तो जब 1979 में सबसे पहले हमको बाबा का परिचय मिला तो मैं समझती हूँ उस उम्र में ही, उससे पहले ही मुझे भगवान की काफ़ी खोज थी। भक्ति तो इस जीवन में इतनी की नहीं थी, हो सकता भक्ति का पार्ट मेरा पूरा ही पहले ख़त्म हो चुका होगा आगे के जन्मों में, लेकिन बहुत छोटे से, जबकि हमारे घर में आध्यात्मिक वातावरण था और गीता का वहाँ काफ़ी चर्चाएं थी, गीता पाठ होता था, शास्त्र पाठ होते थे और गीता महाभारत की बातें जब सुनती थी तो मेरे मन में एक प्रश्न बार बार आता था कि महाभारत की लड़ाई जिसने कराया ये कौन था? क्या यही भगवान था? क्या वो कृष्ण भगवान था? अगर कृष्ण भगवान ही था तो उन्होंने लड़ाई करने के लिए क्यों प्रेरणा दिया, क्यों लड़ाई करने के लिए कहा? इस प्रकार के प्रश्न मैं अक्सर करके अपने पेरेंट्स को, बड़ों को बार-बार पूछती थी। इतना पूछती थी जो वो लोग जवाब तो सही दे नहीं सकते थे, वो अपने ढंग से जवाब देते थे। तो कई बार मैं उनको ये प्रश्न पूछ पूछ के तंग कर देती थी।
फिर मैंने एक बार क्या किया, हमारे आंगन में उस दिन मैंने कहा आज कुछ फैसला करना है मुझे, और मैंने बड़ों के सामने एक ईंट का छोटा सा टुकड़ा उठाया और आंगन में मैंने कृष्ण लिखा और लिख करके कहा कि अगर ये कृष्ण भगवान है तो ये लड़ाई नहीं करा सकता है, क्योंकि लड़ाई तो दो भाइयों के बीच में कराया, कौरव और पांडव। ठीक है, कौरव दुष्ट थे, लेकिन फिर भी क्या भगवान किसी को मारने के लिए कह सकता है? पांडव भी उनके संतान, कौरव भी उनके ही संतान, भगवान के तो दोनों संतान हैं। तो एक संतान को मारने के लिए आज्ञा दूसरी संतान को मारने के लिए कैसे दे सकते हैं? तो मुझे लगा कि ये कृष्ण भगवान नहीं है, ये तो कोई दुष्ट है। या फिर दूसरी बात मैंने ये सोचा कि या तो ये लड़ाई हुई ही नहीं थी। तो उस दिन मैंने ज़ोर ज़ोर से चिल्लाया और आंगन में कृष्ण लिखा और लिख करके मैंने उसके ऊपर ऐसे क्रॉस क्रॉस क्रॉस, बड़े बड़े क्रॉस वहाँ पर ऐसे डाला ईंट के टुकड़े से। सबने कहा अरे अरे बड़े अनर्थ हो गए, भगवान के नाम पर ये तो पाप हो जाएगा। मैंने कहा नहीं, मुझे जचता नहीं है, आप लोग सही जवाब दो, नहीं तो मुझे फैसला चाहिए। तो मज़े की बात है, माना मेरी बुद्धि में ये सब बातें उस समय खूब चलती थी, परंतु उसके कुछ ही शायद दिनों में बाबा का संदेश हमारे वहाँ आया और आसाम का तेजपुर शहर, जहाँ हमारा घर था वो है आसाम का तेजपुर, तो वहाँ पर पहला सेंटर खुला था। और सेंटर कुछ भाई बहनें हमारे आसपास पड़ोस के भाई बहनें वहाँ जाते थे, हम लोग को इतना मालूम नहीं था, हमें ज्ञान नहीं मिला था। लेकिन किसी पड़ोस के घर में जो हमारे रिलेटिव भी थे, एक दिन उन्होंने ब्रह्मा कुमारियों को बुलाया था, कुछ सत्संग रखा था, तो हम लोगों को भी उन्होंने इनवाइट किया था। हमने सोचा ये तो वैसे ही रिवाजी सत्संग या कोई होगा, कोई होता है जैसे फंक्शन, तो उस फंक्शन में बहुत लोग गए और हमारी माताजी भी गई और किसी एक समय मैं भी पहुंची। शाम का समय था, तो देखा क्या कि लाल बत्ती जल रही थी एक कमरे के अंदर, बहुत भीड़ था और सामने तीन बहनें सफ़ेद कपड़े वाली चुपचाप बैठी हुई थी, देख रही थी सबके तरफ।
तो मुझे लगता है कि दृष्टि दे रही थी। उसमें से एक थी हमारी शीला दीदी, जो हमारी हम सब की पालना के निमित्त हैं, जो गुवाहाटी में वर्तमान हैं। तो आदरणीय शीला दीदी थे और उनके साथ और दो दीदियाँ थे। तो तीन बहनें इस प्रकार सबके तरफ देख रही थी और मैं भी जा कर के वहाँ उस भीड़ में कैसे भी करके एंटर हो गई और मैं आश्चर्यचकित होकर देख रही थी कि क्यों कोई कुछ नहीं बोल रहा है, सब चुप हैं, लाल बत्ती है और वो बहनें एकदम आंखें उनकी बल्ब जैसी जल रही है, सबके तरफ वो देख रही है। तो कैसे कैसे उनकी नज़र मेरे पर भी पड़ी और कहा जाता है ना दृष्टि से सृष्टि, उसी दिन उनकी दृष्टि से मेरी आत्मा का नया जन्म हो गया। मुझे अनुभव कुछ गहरा शांति का, कुछ अलग सी एक दुनिया का अनुभव हुआ। बस कुछ घड़ी की ही वो दृष्टि थी, लेकिन आत्मा ने अपनी जो खोई हुई जो बातें थी सब कुछ जैसे कि फिर से पाया। और मेरे मन में आया ये कौन है, कुछ नहीं जानते थे हम, हम लोग कोई भी नहीं जानते थे ये कौन है, कहाँ से आए हैं। लेकिन कहते हैं love at the first sight, मेरा ऐसा ही हुआ। बस दृष्टि से दृष्टि मिली और मेरी आत्मा ने कहा ये लोग कौन हैं पता नहीं, सफ़ेद कपड़े पहने हुए कोई सिस्टर जैसी लगती हैं, ये कौन है, क्या है, क्या करती हैं पता नहीं, लेकिन ये लोग जो करती हैं मुझे यही करना है और मुझे बड़ी हो कर के इनके जैसा ही बनना है। उसी दिन जैसे कि मेरी आत्मा की जो दीपक है ना जग गई और लक्ष्य स्थिर हो गया उसी दिन। और मैं सच में कहूँ तो फर्स्ट मोमेंट में जो लक्ष्य मेरा स्थिर हुआ कि मुझे ऐसा ही बनना है, इन सफ़ेद कपड़े वाली देवियों जैसा ही बड़े होकर के बनना है, बस वो दिन और आज दिन इस संकल्प में कभी भी परिवर्तन नहीं आया। बस उसी संकल्प के साथ मैं बड़ी होती रही और बस दिन दिन आगे बढ़ती गई। और उसके कुछ दिनों बाद हमारे उधर में एक स्कूल में ये प्रदर्शनी हुआ, आध्यात्मिक प्रदर्शनी। उसी स्कूल में हमारी माताजी भी टीचर थी, तो सवेरे प्रदर्शनी का उद्घाटन था तो सभी टीचर को बुलाया था, वो भी गई। उन्होंने प्रदर्शनी देखा, कुछ कुछ बातें उनको अच्छी लगी, आके उन्होंने कुछ कुछ बोला और कहा आप लोग भी जाना शाम को।
तो शाम को हम लोग बच्चे लोग और आसपास के और भी बच्चे और पास की कोई एक आंटी के साथ हम लोग चले गए और जा कर के प्रदर्शनी माना तो सोचा कि बहुत कुछ देखने को मिलेगा शायद, लेकिन वहाँ तो कुछ खास था नहीं, कुछ चित्र टंगे थे और स्कूल के कई रूम्स के अंदर वो चल रहा था। लोग थोड़े थोड़े लोग आते थे और कोई ना कोई समझाता था। हम लोगों को भी एक समझाने के लिए एक माताजी मिली, बुज़ुर्ग माताजी मिली, वो भी हम लोग के उधर ही लोकेलिटी की थी। और वो माताजी जब समझा रही थी, मुझे कुछ पल्ले नहीं पड़ा। मैं तो केवल उनके सिर से लेकर पाँव तक देख रही थी कि ये क्या समझा रही है। मेरा अटेंशन उनके तरफ था, लेकिन क्या समझा रही थी इंटरेस्ट नहीं आया। एक रूम दो रूम, उस समय काफ़ी चित्र समझाए जाते थे, मैंने देखा। तो आखिर समझाते समझाते एक चित्र के पास वो ले गई, जिस चित्र में था गीता में वर्णित युद्ध अहिंसक था, हिंसक नहीं। ये चित्र जब मैंने देखा तो बस अब मेरी बुद्धि की जो तिजोरी थी ना, बुद्धि का ताला था ना, वो खुल गया, क्लिक कर गया। मैंने कहा यही तो मैं समझती हूँ कि गीता में वर्णित युद्ध हिंसक नहीं हो सकता, जरूर अहिंसक है। ये बात मेरे मन के साथ बिल्कुल मिलता जुलता लगा। फिर उन्होंने बताया ये गीता ज्ञान देने वाला कृष्ण नहीं था, लेकिन वो तो स्वयं परमात्मा था। उन्होंने तो ज्ञान के अस्त्र शस्त्र दिए थे और अज्ञानता रूपी असुरों के साथ लड़ाई करने के लिए कहा था। वास्तव में खून खराबा नहीं हुआ था। ये बात जब मिली मुझे लगा बस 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 यही मुझे चाहिए था। मुझे लगा वाह वाह, यही मेरे मन की, मेरे मन के अंदर यही विचार था और यही यहाँ पर मिला। बस मैंने समझ लिया कि ये संस्था जो है ना, इसमें ज़रूर सत्य बातें मिलेंगी। एक सत्य बात मिल गई माना शायद इसके अंदर और भी सत्य बातें बातें मिलेंगी, मुझे इसको भी स्टडी करना चाहिए। तो ऐसे करते करते धीरे धीरे क्या हुआ कि हम सेंटर में जाने लगे। हमारे स्कूल के रास्ते में वो सेंटर होता था और हमारी माताजी ने पहले कोर्स कर लिया। कोर्स करने के बाद उनको अच्छा लगा, तो उनके स्कूल के थोड़ा नज़दीक ही वो सेंटर था, वो तो रोज़ जाती थी स्कूल से। अब मैंने भी ये ठान लिया कि मुझे भी जाना है, तो मैं रोज़ स्कूल जाने से मतलब जाते समय रास्ते में पहले सेंटर में जाती थी, थोड़ा मुरली सुनती थी, थोड़ा बाबा को याद करते हुए मैं स्कूल जाती थी। आते समय भी रोज़ सेंटर में इस प्रकार होते हुए मैं आती थी। मुझे बहुत आनंद आता था।
परंतु उस समय मैं पूरा मुरली नहीं पढ़ती थी, पूरा मुरली पढ़ने का मेरे पास धीरज नहीं था। मैं केवल वरदान ये पढ़ती थी और ऊपर का जो हेडलाइन है, प्रश्न उत्तर, इतना ही पढ़ती थी। एक बार समर वेकेशन के समय पर माता जी का तो स्कूल पहले से छुट्टी हो गई और तब तो माता जी को स्कूल जाना नहीं होता था। मैं स्कूल से आते समय मुरली ला देती थी और माता जी इतना मुरली पढ़ती थी, रोज़ पढ़ती थी, कई बार पढ़ती थी, लिखती थी, नोट करती थी। हमारे एग्ज़ाम का टाइम था तो हमको थोड़ा देर रात तक पढ़ना पड़ता था और माता जी को देखा वो तो एकदम एग्ज़ाम देने जैसा सीरियसली पढ़ाई कर रही है मुरली मुरली का, रोज़ इतना पढ़ती है। तो मैंने एक दिन कहा, आप सो जाओ ना, आपको क्या एग्ज़ाम देना है क्या, क्यों इतना पढ़ रही हो ये मुरली? तो माता जी ने कहा, अरे ये तो भगवान की मुरली है और ये मुरली जो रोज़ अच्छी तरह से पढ़ाई करते हैं वही तो सतयुग में श्री कृष्ण के सखा सखी बन के आएंगे और श्री कृष्ण की मुरली बांसुरी प्रत्यक्ष में सुन पाएंगे। बस इतनी बात जब कही, उनकी आंखों में वो एक रूहानी नूर देखा मैंने। माना उस समय वो आत्मा अभिमानी स्थिति में थी, मुझे पक्का पता चला। उन्होंने मुझे ये नहीं कहा कि तुम भी पढ़ा करो, नहीं, उन्होंने कहा ये भगवान की मुरली है, संगम पर जो रोज़ अच्छी तरह पढ़ाई करेगा इसकी सतयुग में उसको ये प्राप्ति होगी, श्री कृष्ण का सखा बनेगा, सखी बनेगी। तो मुझे लगा अच्छा इसका मतलब आप श्री कृष्ण की सखा बनने वाली हो, सखी बनने वाली हो, तो आप सखा सखी बनोगे तो मैं क्या बनूंगी, क्या मैं मैं पीछे रहूँगी? मैं भी आज से ठीक से पढ़ूंगी मुरली, तो देखती हूँ मैं सखा सखी बनूंगी कि नहीं। तो मैं जिद से रोज़ मुरली को अच्छी तरह पढ़ने लगी। जब पढ़ने लगी तो धीरे धीरे मुरली का रस मिलने लगा और वास्तव में मुरली के रस से भी उस समय दादी जानकी जी का एक क्लास आता था, रेगुलर पोस्ट आता था सेंटर पर, एक पन्ना का होता था। और जब वो दादी जानकी जी का क्लास आता था, वो पढ़ने पर मुझे थोड़ा सरल लगता था, अच्छा लगता था, समझ में आता था। और हमारी बहन जी ने देखा, सेंटर की बहन जी जो दीदी थी हमारी, निर्मला दीदी, उन्होंने देखा कि ये बच्ची को पूरा मुरली में तो इंटर, इतना इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन ये दादी जानकी जी का क्लास तो बहुत इंटरेस्ट लेकर सुनती है। तो उन्होंने क्या किया, जब दादी जी का ये क्लास का पोस्ट आता था, वो पोस्ट वो खोलती नहीं थी, मुरली का पोस्ट वो खोलती थी, रखती थी फाइल में, लेकिन दादी जानी जी का पोस्ट ऐसे ही रख देती थी। और मैं जब स्कूल से आती कहती थी कविता आज तो जानकी दादी का पोस्ट आया है क्लास का और मैंने तुम्हारे लिए रखा है, तुम खोलोगी इसलिए मैंने तुम्हारे लिए रखा है। तो मैंने सोचा कि अच्छा मैं भी कुछ हूँ, मतलब मेरे लिए रखा गया, चलो मैं खोलती हूँ। तो मैं खोलने लगी और खोलने लगी तो वो कहती थी अच्छा पढ़ के तो सुनाओ क्या लिखा है। उनको सुनाने के वास्ते मैं पढ़ती थी, पढ़ के सुनाती थी, सुनाते सुनाते उसमें मुझे बहुत मिठास आ गया। जब इसमें मिठास आया फिर बहन जी मुझे कहने लगी कि अब मुरली भी पढ़ के सुनाओ। तो मुरली जब सुनाने लगी तो मुरली का असली बहन जी ये नहीं कहती थी कि हम मुरली सुनाते हैं, लेकिन कहती थी तुम सुनाओगी ना तो अच्छा लगेगा। तो मैं छोटी थी, स्कूल में पढ़ती थी, लेकिन मैं उनको सुनाती थी। तो बस ऐसे करते करते मुरली के ऊपर हमारा रस बैठ गया। और कभी-कभी क्या होता था कि जैसे छुट्टी का दिन कुछ हो, कोई छुट्टी होता था तो सवेरे क्लास में बहन जी कहती थी तुम क्लास में आ जाना, तुमको कल मुरली सुनाने देंगे। तो मुझे तो बड़ी खुशी होती थी, मैं छोटी सी और फ्रॉक पहनी हुई, तो कहती थी कोई बात नहीं तुम बैठ जाओ संदली पर, आज सारे भाई बहनों को तुम मुरली सुनाओगी, तुम क्लास कराओगी। मैं कहती थी मुझे तो सारा व्याख्या करना नहीं आता है। बोला कोई बात नहीं, तुम सीधा सीधा पढ़ो, रुक रुक के पढ़ो। हाँ, तो मैं मुरली सबके सामने जब सुनाती थी मुझे बहुत नशा चढ़ता था और सभी भाई बहनें मुझे प्रोत्साहन करते थे, वाह ये तो छोटी दीदी है, ये तो बड़ी दीदी बन जाएगी। इस प्रकार भाई बहनों ने भी बहुत प्यार दिया, बहुत प्रोत्साहन दिया। इस प्रकार मेरा बचपन बाबा के साथ बीता। और बाबा मेरे उम्र के साथ साथ बाबा भी अलग-अलग रूप से सर्व संबंध से मेरे साथ बाबा ने साथ निभाया। जब मैं छोटी थी, स्कूल से आती थी, तब तो बच्चे खेलने जाते हैं ना, 3 बजे छुट्टी हो जाती थी। आने के बाद हाँ, कुछ खाया, फिर थोड़ा रेस्ट किया, फिर खेलने का समय होता था। तो खेलने के लिए साथी दोस्त से जाते थे ना। तो जब बाबा के बन गए, मैं आने के बाद जब थोड़ा रेस्ट करती थी ना, कोई सपना या कुछ आता था, उसमें मैं देखती थी कृष्ण भी मेरे जैसा छोटा, या कभी कृष्ण या कभी ब्रह्मा बाबा छोटा मेरे जैसा, और कहता था कि चलो दोस्त खेलने चलते हैं। और मुझे इतना अच्छा लगता था, मैं रेस्ट करके उठ के उसी खुशी में खुमारी में उठती थी कि मुझे दोस्त के साथ खेलना है। मतलब बाबा ने मुझे छोटे में दोस्त की तरह, हाँ, खेल पाल की तरह बाबा ने मुझे पालना दिया।
और पढ़ाई के साथ साथ स्कूल की पढ़ाई में भी मैं बाबा को सदा अपना टीचर के रूप में रखती थी। दूसरे बच्चे ट्यूशन करने जाते थे, एक्स्ट्रा क्लास लेने जाते थे, मैं सोचती थी नहीं, मैं मुझे एक्स्ट्रा क्लास नहीं करना है। क्यों? जिसका टीचर स्वयं परमात्मा है वो किस और टीचर से पढ़ने जाएगा? नहीं, मुझे तो बाबा ही पढ़ाता है। तो मैं अपना स्कूल का पढ़ाई स्कूल के टीचर से तो पढ़ती थी, लेकिन आने के बाद जब घर में अभ्यास करती थी तो मैं सोचती थी कि मेरा बाबा मुझे पढ़ा रहा है। जैसे कोई सब्जेक्ट है, कोई थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, जहाँ थोड़ी गाइडेंस की ज़रूरत होती है, मैं बाबा को बुलाती थी, बाबा आप तो मेरे स्थूल टीचर भी हो, आप मुझे पढ़ाओ, ये क्या है मुझे समझाओ। और मुझे फील होता था कि जैसे टेबल के उस पार उस तरफ चेयर में बाबा बैठे हैं, इस तरफ मैं हूँ, और बाबा जैसे मुझे पढ़ा रहे हैं, लाइन बाय लाइन समझा रहे हैं। जो बात थोड़ी डिफ़िकल्ट लग रही थी वो थोड़ी देर में बहुत इजी समझ में आने लग जाती थी, और एक बार दो बार पढ़ने से बुद्धि में अच्छी तरह छप जाती थी, फिर वो पढ़ना ही नहीं पड़ता था, एकदम मेमोरी शार्प होती जाती थी। और एग्ज़ाम के समय भी बाबा मुझे बहुत मदद करता था। जब मैं एग्ज़ाम देने जाती थी तो मैं बाबा को साथ ले जाती थी, और मुझे नशा होता था, फ़ख्र था कि बाबा मेरा टीचर, बाबा मेरा पेरेंट्स, वो मेरे एग्ज़ाम हॉल के अंदर भी आ सकता है। क्योंकि मैं देखती थी दूसरे बच्चों के पेरेंट्स तो स्कूल के गेट तक आते हैं एग्ज़ाम के समय छोड़ने के लिए, गेट के अंदर तो प्रवेश उनको नहीं मिलता है। लेकिन मैं सोचती थी वाह मेरा पेरेंट्स, वो तो गेट के अंदर भी मुझे मेरे साथ जा सकता है और एग्ज़ाम हॉल के अंदर भी वो जाता है। और जब एग्ज़ाम लिखने बैठती थी मैं कहती थी बाबा आप बताइए क्या लिखना है, इन हाथों से आप लिखिए। और सचमुच बाबा ही जैसे लिखवाता था। बहुत अच्छा एग्ज़ाम होता था, कभी कोई क्वेश्चन छोड़ना नहीं पड़ता था। कोई डिफ़िकल्ट भी क्वेश्चन आता तो एक दो सेकंड बाबा को याद करते ही सारा याद आ जाता था और मैं बहुत अच्छी तरह लिख लेती थी। इसलिए पढ़ाई भी बहुत अच्छी तरह मेरा आगे बढ़ा। और स्कूल में मैं मुझे लगा क्या मुझे कुछ सेवा करनी है, क्लास एट नाइन ऐसे में बाबा की सेवा कैसे करूं, तो बाबा ने मुझे उपाय दिया कि बाबा का ज्ञान रूपी रत्न अमूल्य है, इसको बांटना है। कैसे बांटूं? तो स्कूल में जो मॉर्निंग असेंबली होती है, प्रेयर होती है, प्रेयर के बाद कोई महापुरुषों की कोई वाणी सुनाने के लिए स्टूडेंट्स को बुलाया जाता है। तो कभी किसको कभी किसको बुलाते हैं, तो दूसरे स्टूडेंट्स भी कभी-कभी सुनाते थे, वो तो कुछ दिन बाद उनका वो स्टॉक ख़त्म हो जाता था। फिर मुझे जब बुलाते थे मैं तो सोचती थी मुझे महापुरुषों की वाणी नहीं, मुझे परम पुरुष की वाणी सुनानी है। तो बाबा की मुरली से कोई एक दो सेंटेंस मैं सुंदर से सिलेक्ट करके ले जाती थी और वो मैं सुनाती थी। तो देखा गया कि दूसरे स्टूडेंट्स लोग कुछ दिन सुनाने के बाद सब थक गए, क्या हुआ, उनका स्टॉक ख़त्म हुआ। तो टीचर को, टीचर जब बुलाते थे तो कोई आगे नहीं आते थे और मैं तो तैयार ही रहती थी। तब क्या हुआ, वो मंच बस मेरे लिए ही फिक्स हो गया। हर दिन मुझे ही बुलाया जाता था और सबके सामने खड़े होकर मैं बाबा की वाणी के कुछ लाइन सुना देती थी। मुझे बहुत खुशी होती थी कि मैंने बाबा की बात सुनाई। और मैं उस समय सोचती थी कि वाह, इस स्कूल में दो हज़ार बच्चे पढ़ते हैं, दो हज़ार बच्चों में से एक स्टूडेंट बहुत ही लकी है, बहुत ही लकी स्टूडेंट है इन सब में से, जिसको स्वयं भगवान पढ़ाता है वो कौन है, वो कौन है। ऐसे मैं अपने आप से पूछती थी और अंदर से जवाब देती थी कि वो मैं हूँ, वो मैं हूँ। इतनी खुशी होती थी जैसे खुशी में खगियाँ खगियाँ मारती थी। रास्ते में जब जाती थी स्कूल तो मैं अकेले चुपचाप बाबा की याद में जाती थी और सृष्टि चक्र का वो चक्र जो है वो घुमाते हुए, सुदर्शन चक्र घुमाते हुए चलती थी। पैदल जाना होता था, दो ढाई किलोमीटर दूरी था स्कूल, लेकिन मुझे लगता था कि मैं पाँच मिनट में पहुंच गई। और वो सृष्टि चक्र का चक्र घुमाते घुमाते मुझे बहुत कुछ अनुभव होता था। मतलब कि मेरा बचपन बाबा के साथ बीता, लेकिन साइड बाय साइड दूसरी लड़ाई भी हुआ। लड़ाई ये हुआ कि हमारे फादर वो ज्ञान के एंटी हो गए, इतने एंटी हो गए जो वो हमें ज्ञान में चलने के लिए, सेंटर जाने के लिए बिल्कुल परमिशन नहीं देते थे। इसलिए उन्होंने देखा कि ये जो मुरली ले आते हैं घर में और पढ़ते हैं, ये मुरली ने इन सबको पागल बना दिया। और सबसे ज़्यादा गुस्सा तो उनको माताजी के ऊपर था, ये तो साधु बन ही गई और बच्चों को भी साधु बना दिया, क्योंकि हम तीनों बच्चे बाबा के बन गए। और माताजी तो पूरी एकदम मस्तानी बाबा की ऐसी थी, गोपिका थी, तो उनको बहुत इसमें चिढ़ होता था और उन्होंने सख्त मना कर दिया, वहाँ आज से नहीं जाना। तो नहीं जाना कहने के बाद तो हमारी और ही फोर्स बढ़ गई, और ही जाना है, जाना है। तो स्कूल से आते समय तो हम जाते थे, कोई दिन थोड़ी देरी भी हो जाती थी तो पकड़े जाते थे और वो उनको पता चल जाता था कि वहाँ गई थी।
और वो आने के बाद हमारी ठीक से धुलाई करते थे। तो हम सोचते थे कोई बात नहीं, सहन करना पड़ रहा है बाबा आपके वास्ते, इसे सहन करने में भी मज़ा है। तो ऐसा समझ करके हम खुशी खुशी सहन कर लेते थे। लेकिन मुरली पढ़ते हुए उनको जब अच्छा नहीं लगता था तो एक दो बार उन्होंने सब फाड़ दिया मुरली। वो माता जी क्या करती थी, मुरली को चावल के ड्रम में छुपा के रखती थी और मैं अपने किताब के बीच में मुरली रखती थी और किताब पढ़ते पढ़ते वो किताब के पेज के अंदर जब मुरली थी उसको ऐसे पढ़ती थी। और पिताजी को पता चला ये मुरली पढ़ती रहती है, अपनी पढ़ाई कब पढ़ेगी, तो बीच बीच में चक्कर लगाते थे पढ़ने के रूम में और कभी कभी तो पकड़े भी जाते थे। तो खैर इस प्रकार से ये दिन बीता। एक बार की बात बताती हूँ, बाबा की हर वाणी को, हर श्रीमत को पूरी पूरी तरह पालन करने के लिए मैं पूरा ही कोशिश करती थी। तो नानी के घर में साल में एक बार जाना होता है एग्ज़ाम ख़त्म के बाद, वहाँ तो सभी प्यार करते हैं। तो एक दिन सब बाज़ार ले जाते हैं, मामा मासी सब मिलकर कुछ ड्रेस खरीद के देते हैं, जूता खरीद के देते हैं, तो बड़ी खुशी होती है। तो एक बार ले गए, कपड़े वपड़े खरीद दिए, परंतु उन्होंने कहा आज सिनेमा देखेंगे, आज फिल्म देखेंगे, चलो चलो। मैंने कहा नहीं देखना, मुझे नहीं देखना, मुझे नहीं देखना। क्या हुआ? देखना है, देखना है। तो वो उनकी इंटरेस्ट से फिल्म देखने गए और मुझे कहाँ छोड़ देते, मुझे भी ले गए। और जैसे ही सिनेमा हॉल के अंदर एंटर किया, मुझे अंदर से इतनी ग्लानि महसूस होने लगी कि मेरे बाबा ने ये बात के लिए मना किया हुआ है। मैंने तो फिल्म देखा ही नहीं जब से ज्ञान में आई। अब आज मेरा ये व्रत भंग होने जा रहा है, बाबा मैं क्या करूं, कैसे भाग जाऊं यहाँ पर। लेकिन छोटी थी, कैसे भाग जाती, केवल क्लास एट में तब मैं पढ़ती थी। और मैंने देखा कि जितना देर तीन घंटा फिल्म चला, मैं तीन घंटा रोती रही। बहुत ही मुझे अशांति हुई और मैं बाबा को कहने लगी, बाबा इतना दिन से मैंने जो व्रत लिया था, मेरा व्रत भंग हो गया, आपने कहा है सिनेमा नहीं देखना, सीन की माँ है, और बहुत बड़ा अनर्थ हो गया। तो बस उस दिन मेरा मन इतना ख़राब हुआ, दुखी हुआ। सिनेमा से आने के बाद मैं बस अकेले एक जगह बैठ करके रोती रही, रोती रही और बाबा से माफ़ी मांगती रही। बहुत अपने आप पर मुझे ग्लानि हुआ। उन्होंने देखा क्या हुआ, ये बच्ची रो ही रही है, खाना भी नहीं खा रही है। तो मैंने कुछ नहीं बोला, मुझे घर जाना है, जल्दी घर जाना, कल ही मुझे भेज दो। तो उन्होंने देखा कि कुछ बात तो कुछ गड़बड़ है, तो जल्दी से खबर दे करके पिताजी को बुलाया और मुझे भेज दिया। ये बात मैंने उनके सामने नहीं बोला, लेकिन बात थी कि मैंने मेरे बाबा की श्रीमत को उस दिन उल्लंघन किया तो आत्मा को कितना कष्ट हुआ।
ये मैंने उस दिन फील किया। तो इस प्रकार बाबा मेरे साथ चले और बड़े हुए, कॉलेज में पढ़ने लगे और बड़े हुए, तो भी बाबा मेरा सदा साथ था। हर समय बाबा मुझे मदद करता था। और फिर तो क्या था, इस बंधन के बीच में पिताजी ने बारह साल तक बंधन डाला। बंधन के बीच में ही आत्मा तैयार होती रही और बस बंधन ही बंधन में मैं भाग करके निकली घर से। मेरा एग्ज़ाम पूरा हुआ, डिग्री का एग्ज़ाम, और मैंने सोच लिया कि मुझे अब एक दिन भी इस घर में नहीं रहना है, मुझे बाबा के घर जाना है। लेकिन नज़दीक के सेंटर में जाएंगे अपने शहर में, वहाँ से तो पकड़ के ले आएंगे, इसलिए मुझे दूर के सेंटर में जाना है, इसलिए मुझे गुवाहाटी जाना है। तो गुवाहाटी में भागने का मैंने पक्का संकल्प कर लिया। एग्ज़ाम चलते चलते अपना बैग, तैयारी, सामान सब कर लिया। और आज एग्ज़ाम ख़त्म, तीस मई को एग्ज़ाम ख़त्म, और दूसरे ही दिन इकतीस तारीख में घर से भाग गई। तो मुझे लगा कि जैसे बाबा ने मुझे भगा कर लाया। और जब मैं भागने का सोच रही थी तो मैं सोच रही थी अच्छा मैं इस प्रकार भाग के जाऊंगी जीवन भर के लिए, ये ठीक रहेगा क्या? तो अंदर से लगता क्यों, कोई लड़का लड़की का प्यार होता है तो माँ बाप नहीं देते हैं तो भाग जाते हैं ना, वो अपने जीवन का भविष्य का सब कुछ सौंप के जाते हैं, जो होगा देखा जाएगा। मैं तो किसके साथ भाग रही हूँ, मैं अपने भगवान के साथ, मेरा भगवान ईश्वर साजन के साथ भाग रही हूँ, उनके पास जा रही हूँ, तो मेरा कुछ नुकसान नहीं होने वाला है। तो बहाना बनाया कुछ, रेडियो सेंटर में टॉक का कभी-कभी प्रोग्राम आता था, गुवाहाटी में रेडियो सेंटर था, वो वहाँ से तेजपुर से पाँच घंटा दूरी पर था। तो वो टॉक का प्रोग्राम आया है कह के पिताजी से छुट्टी मांग कर और मैं भाग गई। और सेंटर में जब गुवाहाटी में जाके पहुंची, मुझे लगा आज पंछी आबाद हुआ, आज ये पंछी उस, उस किनारे को छोड़ आया, पुरानी दुनिया के उस किनारे को, जिस किनारे को छोड़ आया कभी नहीं मुड़ के देखूंगी। और सच में कभी मैंने मुड़ के नहीं देखा। मैं बहुत खुश हुई। लेकिन भाग के जो आई थी ना, मैं पढ़ाई के बहाने से आई, मुझे एक कोर्स में एडमिशन मिलने के लिए गुवाहाटी में सीट मिला और पिताजी को ये बताया कि मुझे ये सीट मिला है, मुझे पढ़ना है। तो पिताजी ने पढ़ने के हिसाब से छुट्टी दिया। हॉस्टल में रहने के लिए फोर्स कर रहे थे। मैंने कहा हॉस्टल का वातावरण बिल्कुल ठीक नहीं है, क्या क्या बहुत कुछ बहाना बनाया और ऐसे थोड़ा दिन रह जाऊं सेंटर में कर कर के रह गई, रह गई सो रह गई। तो देखिए बाबा ने किस प्रकार गाइड किया। और मैं, मुझे सबसे बड़ी खुशी हुई कि जो पिताजी ने इतना साल तक सख्त मना किया, हर प्रकार से कौरव का पार्ट प्ले किया, लेकिन विजय तो पांडव की होनी है। उन्होंने मुझे, मुझे बहुत मना करने के बाद भी जब हम नहीं माने हम लोग, तो एक दिन मुझे बिठा के अच्छी तरह समझाया, कहा देखो मैं तुम्हारा पिता हूँ, तुम मेरी बात नहीं मानोगी तो तुम्हें पिता का आशीर्वाद कभी नहीं मिलेगा। पिता का आशीर्वाद नहीं मिला तो तुम जीवन में जिस भी रास्ते में जाओ ना, सफल नहीं होगी। क्योंकि पिताजी चाहते थे कि मैं पढ़ाई करके बहुत अच्छा पढ़ाई करूं और उनको इच्छा था आईएएस ऑफिसर बनूं, ये उनकी इच्छा थी। और मैं भी पढ़ाई में अच्छी थी तो उनको था कि बहुत पढ़ना है। लेकिन मैंने तो अंदर ही अंदर ठान लिया था मुझे विश्व कल्याण की सेवा करना है। तो उन्होंने देखा इसके तो लक्षण सारे साधु के ही बन रहे हैं। उन्होंने कहा पिताजी का आशीर्वाद कभी नहीं मिलेगा तो तुम कभी भी जीवन में सक्सेस नहीं हो सकोगी। तब मैंने, मेरे अंदर में भी थोड़ा हलचल आया। मैंने सोचा अच्छा पिताजी बोल रहा है, उनके दिल से बोल रहा है, क्या मैं गलत करने जा रही हूँ क्या? तो अंदर से आवाज़ आया शिव बाबा का। बाबा ने कहा बच्चे वो तो तुम्हारा स्थूल पिता है और असली पिता मैं हूँ ऊपर में बैठा हुआ। हाँ, मैं उस पिता से भी बड़ा पिता हूँ, अब बताओ किस पिता की बात मानोगी? मेरे दिल ने एक सेकंड में डिसीजन लिया। मैंने कहा नहीं बाबा, मैं तो आप पिता की बात मानूंगी क्योंकि आप त्रिकालज्ञ हैं, सर्वज्ञ हैं, मेरे आदि मध्य अंत को जानने वाले हैं। और वो पिता एक कालदर्शी हैं, वो मेरे इस जीवन की अच्छाई के लिए सोचते हैं, लेकिन पूरे कल्प के भविष्य के बारे में, आदि मध्य अंत के बारे में नहीं जानते हैं। इसलिए मुझे इस बात में कभी पीछे नहीं हटना है। आज वो दुखी भले हो रहे हैं, ये दुखी मेरे कारण नहीं हो रहे हैं, वो अपनी अज्ञानता के कारण हो रहे हैं, एक दिन समझ जाएंगे। बस मैंने डिसीजन ले लिया। और वही पिता जब मैं इस सेंटर में रहने लगी, एक साल दो साल के बाद एक बार बीमार पड़ा, गुवाहाटी में हॉस्पिटल में एडमिट था। और उस हॉस्पिटल में देखने के लिए हमारी बड़ी बहन जी जब गई, उनको दृष्टि देते ही उनको साक्षात्कार हो गया। उनको दुर्गा, सरस्वती, अम्बा, काली, एक एक देवी का साक्षात्कार उनके चेहरे से हुआ। उस दिन से उनके अंदर का असुर भी ढेर हो गया और वो बाबा के बन गए। उसके बाद तो वो भी ज्ञान में चल पड़े। और सबसे खुशी की बात उस दिन हुई जिस दिन उन्होंने अपने हाथों से मेरा समर्पण कराया दादी प्रकाशमणि जी के हाथ में। वो दिन मेरे जीवन का सबसे बड़ा विजय का दिन था कि ईश्वर पिता की बात पर चलने पर एक दिन विजय होता ही है। और पिताजी ने मुझे कहा, हमें, हम, मैं, मुझे भी, मेरे भाई ज्योति को भी कहा, हम सभी को कहा कि मेरे बच्चों ने जो किया वो सचमुच सही किया, बहुत मैं उनके लिए गर्व करता हूँ, ये बात उन्होंने बोला। और मुझे समर्पण भी दिया। उसके बाद फिर उन्होंने शरीर छोड़ा। और मज़े की बात तो ये हो गई, उनके शरीर के छोड़ने के बाद तो माता जी भी समर्पण हो गई। माता जी तो कब से समर्पण हो हो कर रही थी, लेकिन हम लोग की जिम्मेवारी संभालने के लिए बाबा ने उनको रखा था। और मेरे मेरे साथ साथ मेरा भाई जो है वो भी बाबा के घर आ गया और फिर वो अभी वर्तमान समय ग्लोबल हॉस्पिटल में है, डॉक्टर ज्योति बाबा की सेवा में है। और छोटा जो था वो तो पढ़ाई कर रहा था, परंतु माता जी ने पीछे नहीं देखा, उसको उसी हालत में छोड़ के आई और वो भी समर्पण सभा में बैठ गई और समर्पित हो गई। आज सेंटर में ही है और छोटा भाई भी ज्ञान में है और बाबा की सेवा में है। तो इस प्रकार सारा ही परिवार को बाबा ने ले लिया और जो घर था वो भी बाबा ने ले लिया, वहाँ पर सेंटर खुल गया, अभी सेंटर चलता है। तो ये था इस जीवन के जीवन की अपनी पर्सनल कहानी जिसमें बाबा जुड़ा हुआ है। परंतु सेवा का जीवन ये और अद्भुत कहानी भरा हुआ है, क्योंकि सेवा के लिए भी मैंने देखा हर कदम बाबा किस प्रकार गाइड करते हैं, बाबा किस प्रकार हाथ पकड़ के ले चलते हैं। जब मैं गुवाहाटी में सेंटर में रहने लगी तब तो मुझे थोड़ा बहुत नौकरी करने का नशा था। मैं मैं कहती थी नौकरी भी करूँगी और बाबा की सेवा भी करूँगी, ब्रह्मा कुमारी बनूँगी, धन की भी सेवा करूँगी। तो हमारी बहन जी जो है कहती थी ठीक है करना करना, लेकिन थोड़ा थोड़ा वो थोड़ा थोड़ा हंसती थी। क्यों राजयुक्त तो हंसी उनके चेहरे में था, वो बताती नहीं थी। उन्होंने मुझे नौकरी करने की इजाज़त भी दी और मैंने कुछ महीनों तक थोड़ा बहुत नौकरी भी किया। लेकिन क्या हुआ, उस नौकरी के चलते एक बार मधुबन जाना हुआ तो कुछ दिन तक एबसेंट हो गया। फिर आने के बाद बाबा ने इतनी सेवा दी, बहन जी ने इतनी सेवाओं में व्यस्त कर दिया आत्माओं की, और जब सेवा के नशे में चूर हो गई, कब नौकरी छूट गया मुझे खुद को पता नहीं चला। ये नौकरी रूपी भूत जो मेरी बुद्धि में था वो भी ख़त्म हो गया। मैंने कहा बहन जी मैं तो धन से भी सेवा करना चाहती हूँ ना। बहन जी ने कहा अरे तुम कुमारी पवित्र जीवन यही तुम्हारा धन है, और तुम जो ज्ञान दोगी ना अनेक आत्माओं को, ये तो सबसे बड़ा धन है। जिनको ज्ञान दोगी वो बाबा के बच्चे बनेंगे और वो धन को सफल करेंगे तो उसका हिस्सा तुमको भी मिलेगा। जैसे देखो मम्मा का, मम्मा धन की देवी कैसे बनी, तो बस ये बात बुद्धि में फिट हो गई। तो मैं वहाँ गुवाहाटी में ही सेवा में थी। और एक बार पहली बार मुझे दूर में भेजा, मणिपुर में 92 में, और वहाँ गई बिल्कुल नए जगह पर, परंतु बाबा ने वहाँ सेंटर शुरू करवाया, नए बच्चे बाबा के वहाँ पर निकले और बहुत अच्छी फुलवाड़ी शुरू हुई। फिर दो साल बाद बाबा ने हमको फिर गुवाहाटी बुलाया बहन जी ने, और फिर इधर त्रिपुरा का पार्ट शुरू हुआ। तो 1995 में हम लोग त्रिपुरा में आए, दो बहन को बहन जी ने भेजा, लेकिन ऐसे जगह भेजा जहाँ कोई बीके नहीं था, बीके का कोई पहचानता भी नहीं, बीके का नाम भी यहाँ के लोगों ने नहीं सुना था, क्योंकि त्रिपुरा काफ़ी दूर में है। गुवाहाटी से 24 घंटे का रास्ता बाई रोड, उसमें भी उस समय रास्ता बहुत ख़राब था और बहुत उग्रवादियों का उपद्रव चलता था। तो यहाँ पहुँचते पहुँचते 28 घंटे 30 घंटे लगते थे बाई बस। तो ऐसे में हम लोग आए और आकर के बस खाली जगह में सेवा शुरू किया बिल्कुल। परंतु यहाँ पर जब सेवा में आ गए, वो एक अद्भुत सी कहानी थी कि कैसे बाबा ने मिरेकल यहाँ पर दिखाया कि कदम कदम बाबा कैसे हाथ पकड़ के ले चलते हैं। वो फिर कहानी और रोचक है, मैं उसको भी सुनाना चाहूँगी। आज तो समय यहीं पर पूरी होती है, फिर कभी मौका मिला तो। त्रिपुरा में आए जहाँ भाषा भी नहीं पता था, यहाँ का कल्चर भी नहीं पता था। सबसे बड़ी बात यहाँ बहुत उग्रवाद का उपद्रव था, तो यहाँ कैसे सेवा हुई और उग्रवाद को भी कैसे बाबा ने शांत कराया, उसकी भी एक कहानी है। दूसरी, यहाँ से सन 2000 में हम बांग्लादेश में गए। बांग्लादेश यहाँ से नज़दीक है, पड़ोसी राष्ट्र है। वहाँ भी कोई बीके का नाम भी नहीं जानता था, परंतु हम गए बाबा को साथ लेकर, और कैसे बाबा ने वहाँ मिरेकल कराई और सेवा कराया, वो भी कहानी बहुत ही सुंदर रोचक कहानी है। और मैं तो अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझती हूँ, इसलिए कई बार मैं सोचती हूँ कि ब्रह्मा ने सृष्टि, नई सृष्टि की स्थापना की थी, ये तो कहानी भक्ति में भी मशहूर है। और अभी सचमुच ब्रह्मा नई दुनिया की स्थापना का कार्य कर रहे हैं। उस ब्रह्मा के साथ इस स्थापना के कार्य में मेरा भी नाम जुड़ा हुआ है। अगर भविष्य में कोई इतिहासकार कुछ लिखेगा तो उस ब्रह्मा के साथ मेरा भी नाम यहाँ पर आएगा। यही मुझे बहुत खुशी है और बहुत नशा है। ओम शांति।
बहुत बहुत धन्यवाद दीदी जी। आपके अनुभवों को सुनकर हम भी वही विशेष अनुभूतियाँ यहाँ पे कर रहे हैं। आप हमारे बीच में आए और हम समझते हैं अनुभवों का सागर तो विशाल है। आज तो आपने उसमें से थोड़े ही हीरे मोती हमारे साथ साझा किए हैं। हम और भी आपके द्वारा अनुभव जानना चाहेंगे, लेकिन आज आपने अपना बहुमूल्य समय देकर के अपने उन अनुभवों को, उन निश्चय की बाबा के साथ की बातों को हमारे साथ शेयर किया। हमारे दर्शकों ने उसका लाभ लिया और भी हम आपके द्वारा ऐसे ही अनुभव जानते रहेंगे, सुनते रहेंगे, उससे लाभ लेते रहेंगे। बहुत बहुत thank you दीदी। और जो भी आप सभी देख रहे हैं, दीदी के अनुभव सुन रहे हैं, उम्मीद करते हैं कि आप भी इसी प्रकार से बाबा से अपनी लगन लगा करके नित्य नए अनुभव बाबा के साथ करते रहेंगे। ओम शांति।